जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लर्निंग humanities यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ेंगे class twelfth political science book two contemporary world politics का chapter one the cold war era. दोस्तों, इसमें जो टॉपिक आज हम कवर करेंगे वो है cold war, Cuban missile crisis, reason of cold war, NATO, Warsaw pact और एरेनाज ऑफ cold war. तो चलिए शुरू करते हैं। Cold war शुरू करने से पहले हमें ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि cold war कैसे शुरू हुआ, यूएस और यूएसएसआर कैसे दो सुपर पावर्स बने। दोस्तों, cold war तो तभी शुरू हो गया था जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ और सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1939 से 1945 के बीच चला था। दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरा वर्ल्ड दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गया था, एक्सिस पावर्स और एलाइड फोर्सेस। दोस्तों, एलाइड पावर्स में थे ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस, यूएस और यूएसएसआर। यूएसएसआर आज के रशिया को कहते हैं। और एक्सिस पावर्स में थे जर्मनी, इटली और जापान। दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एलाइड फोर्स जीती और एक्सिस पावर को हारना पड़ा। दोस्तों, सेकेंड वर्ल्ड वॉर ऑफिशियली अगस्त 1945 को एंड हुई, जब यूएस ने जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी में एटॉमिक बॉम्ब्स ड्रॉप किए। दोस्तों, इन एटॉमिक बॉम्ब्स का कोड नेम है लिटिल बॉय और फैटमैन। दोस्तों, अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एलाइड फोर्सेस तो जीत गई थी, लेकिन इसमें से दो ही क्यों सुपर पावर्स बनी, फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन क्यों नहीं बने? दोस्तों, इसका आंसर ये है कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी वो यूरोप में हुई थी और फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन डायरेक्टली बैटल में इंडल से जो मेन लड़ाई हुई थी वो इनकी ज़मीन पर हुई थी, इसलिए इन्हें बहुत लॉस हुआ था और इनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा गिर गई थी। दोस्तों, इसीलिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर में दो सुपर पावर ही रह गई, यूएस और यूएसएसआर। और दोस्तों, जब कहीं भी दो बहुत पावरफुल लोग रहते हैं तो उनमें हमेशा होड़ रहती है कि कौन ऊपर निकलेगा, कौन ज़्यादा पावरफुल बनेगा। वही यूएस और यूएसएसआर के बीच था। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के एंड होते ही जब ये दोनों सुपर पावर बनी तो इनमें होड़ शुरू हो गई कि कौन ज़्यादा पावरफुल है, और यहीं से cold war शुरू हुआ। हमारा फर्स्ट टॉपिक है cold war. दोस्तों, जैसे कि आपने अभी पढ़ा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरा वर्ल्ड दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गया था, उसी तरह जब cold war शुरू हुई तो पूरा वर्ल्ड तीन ग्रुप्स में डिवाइड हो गया। पहला यूएसए और उसके एलाइज, दूसरा यूएसएसआर और उसके एलाइज, और तीसरा नाम कंट्रीज़। दोस्तों, नाम कंट्रीज़ हम अभी पढ़ेंगे आने वाले टॉपिक में। दोस्तों, cold war को हम cold war इसलिए कहते हैं क्योंकि cold war में कहीं भी वेपन्स का यूज़ नहीं हुआ, इसमें कहीं भी फिजिकल फाइट नहीं हुई, और जहाँ हुई भी तो वो बहुत छोटे लेवल पे हुई। दोस्तों, क्योंकि सबको पता है अगर इसमें मास लेवल पे वेपन्स का यूज़ होता तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो जाता, को, कोई भी इससे जीतता या हारता नहीं, सब बर्बाद हो जाते। दोस्तों, क्योंकि उस वक्त तक सबके पास बहुत ही अच्छे वेपन्स आ गए थे, न्यूक्लियर वेपन, एटॉमिक बॉम्ब्स का इस्तेमाल होने लगा था, और अगर न्यूक्लियर बॉम्ब और एटॉमिक बॉम्ब किसी भी देश में गिरा दिए जाएं तो वो पूरा देश तबाह हो जाता है। इसलिए सबके अंदर कहीं ना कहीं ये डर था कि अगर ये सब यूज़ हुए तो सब सबकी बर्बादी हो जाएगी, कोई नहीं बचेगा। इसलिए cold war बस cold war रही और इसमें बस हॉट स्टेटमेंट का ही यूज़ हुआ।
नेक्स्ट है क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। दोस्तों, कोल्ड वॉर आपको पता है कि 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म होते ही शुरू हो गई थी, लेकिन क्यूबन मिसाइल क्राइसिस को कोल्ड वॉर का एकदम पीक पॉइंट माना जाता है। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम पे ऐसा लग रहा था कि अब ये कोल्ड वॉर हॉट वॉर में चेंज हो जाएगी और इसमें वेपन्स का यूज़ हो ही जाएगा। दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं क्यूबन मिसाइल क्राइसिस आखिर था क्या। दोस्तों, 1961 में यूएसएसआर के जो लीडर थे निकिता क्रुश्चेव, उन्हें अचानक से पता नहीं क्या ख्याल आया, उन्हें ये डर लगने लग गया कि कि जो उनका एलाई है क्यूबा, वो यूएसए के बहुत ही क्लोज़ है। तो वो ये सोचने लग गए कि यूएसए क्यूबा को इन्वेड ना कर ले, वहाँ पे अपनी मिलिट्री भेज के वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है फिडेल कास्त्रो, उनकी सरकार को गिरा के वहाँ पे अपना रूल ना लगा दे। इसीलिए यूएसएसआर के जो लीडर थे निकिता क्रुश्चेव, उन्होंने सोचा कि क्यूबा को अपना मिलिट्री बेस बना देते हैं और उन्होंने क्यूबा में अपने सैनिक भेज दिए, अपने मिलिट्री वेपन्स भेज दिए और वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन इंस्टॉल कर दिए। दोस्तों, तीन हफ्ते बाद ये खबर अमेरिका के प्रेसिडेंट को पता लगी और वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो, हो, होने लग गई। उन्हें ये लगने लग गया कि यूएसएसआर अब क्यूबा के ज़रिए हम पे हमला करेगा। ये सब पता लगने के बाद यूएसए के प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी ने सोवियत यूनियन को वार्निंग दी और उन्हें कहा कि तुम क्यूबा से अपनी न्यूक्लियर वेपन्स हटा लो। और जॉन एफ कैनेडी ने अपने वॉरशिप्स को ऑर्डर दिया कि क्यूबा को आने वाली यूएसएसआर की जितनी भी शिप हैं तुम उन्हें रास्ते में ही रोक दो, उन्हें इंटरसेप्ट कर दो। और दोस्तों, उस टाइम उनकी शिप इतनी क्लोज आ गई थी कि ऐसा लग रहा था कि अब बस वॉर हो, शुरू होने ही वाली है। लेकिन फिर कुछ नेगोशिएशंस हुए, सबने सोचा और उसके बाद यूएसएसआर ने अपनी शिप्स को बैक किया और वो वापस यूएसएसआर चले गए। और दोस्तों, ऐसे ही Cuban missile crisis cold war era hot war में चेंज होने से बच गया। दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पे वर्ल्ड मैप देख रहे होंगे और इसमें आप देख सकते हैं कि यूएसए के क्यूब, क्यूबा कितना क्लोज है। इसीलिए यूएसएसआर के लीडर्स लीडर्स बार बार डर रहे थे। उन्हें लग रहा था कि यूएसए क्यूबा को अपना मिलिट्री बेस ना बना ले, वहाँ पे अपनी मिलिट्री भेज के वहाँ की सरकार को हटा ना दे। दोस्तों, इसीलिए यूएसएसआर ने अपनी वॉरशिप्स भेजी और यूएसए ने उन्हें बीच में ही इंटरसेप्ट कर लिया। और दोस्तों, यही था Cuban missile crisis. Reasons of cold war. दोस्तों, कोल्ड वॉर का मेन रीज़न तो यही है कि दोनों सुपर पावर यूएसए और यूएसएसआर अपनी सुप्रीमेसी दिखाना चाह रहे थे, लेकिन इसके कुछ और रीजंस भी थे, जैसे आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट। दोस्तों, यूएसए फॉलो करता था लिबरल डेमोक्रेसी और कैपिटलिज्म को। दोस्तों, कैपिटलिज्म में मैक्सिमम चीज़ें प्राइवेटाइज कर दी जाती हैं। जो कंट्री के मैक्सिमम रिसोर्सेज होते हैं वो प्राइवेट ओनर्स के हाथ में होते हैं और कैपिटलिज्म में इकोनॉमी जो रन होती है उसमें गवर्नमेंट का बहुत ही कम रोल होता है और इसी का उल्टा यूएसएसआर में चल रहा था। दोस्तों, यूएसएसआर फॉलो कर रहा था आइडियोलॉजी सोशलिज्म और कम्युनिज्म की। दोस्तों, सोशलिज्म और कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी में मैक्सिमम चीज़ें, मैक्सिमम रिसोर्सेज गवर्नमेंट ओन करती है और इसमें मैक्सिमम जो रोल होता है इकोनॉमी चलाने का वो सरकार का ही होता है। दोस्तों, हमारा सेकंड पॉइंट है अलायंस सिस्टम।
दोस्तों, दोनों सुपर पावर यूएसएसआर और यूएस एक दूसरे से ज़्यादा पावरफुल होना चाह रहे थे। और दोस्तों, हम किसी से पावरफुल कब होते हैं? जब हमारी गैंग में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ते हैं। तो वही ये दो, दोनों सुपर पावर्स करने लग गई। दोस्तों, ये दोनों सुपर पावर जो वर्ल्ड की और स्मॉलर कंट्रीज़ थी, उन्हें प्रॉमिस करने लग गए कि आप हमारे एलाई बन जाओ, हमारे फ्रेंड बन जाओ, हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, वेपन्स देंगे और आपकी इकोनॉमिक एड करेंगे, और कोई भी अगर आप पे हमला करेगा तो उसके अगेंस्ट आपको हम बचाएंगे। दोस्तों, इसी तरह ये दोनों अपना पूरे वर्ल्ड में अपना पावर फैलाने लग गए और सबको अपने अपने ओर कब्जाने लग गए, सब, सबके सबके साथ फ्रेंडशिप करने लग गए अपनी पावर बढ़ाने के लिए। हमारा थर्ड पॉइंट है मार्शल प्लान। दोस्तों, मार्शल प्लान यूएसए के लीडर जॉर्ज सी मार्शल लाए थे। जैसे कि आप सभी को पता है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यूरोप की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा गिर गई थी, वो एकदम कंगाल होने की कगार पे आ गए थे। तो दोस्तों, यूएसए के जो लीडर हैं जॉर्ज सी मार्शल, उन्होंने एक इकोनॉमिक एड और एक फाइनेंशियल एड का एक प्लान चलाया, जिसके अंतर्गत वो होल यूरोप को फाइनेंशियल एड देने वाले थे। दोस्तों, लेकिन जब ये सब शुरू हुआ तो ये दिखा कि वो सिर्फ वेस्ट यूरोप को ही हेल्प कर रहे हैं, इससे ईस्ट यूरोप को कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, उसके बाद जब ये यूएसएसआर को पता चला तो वही कंपटीशन वाली बात आ गई और यूएस यूएसएसआर के जो लीडर थे मोलोटोव, उन्होंने 1947 में एक फाइनेंशियल एड प्लान चलाया और उन्होंने ईस्ट यूरोप को फाइनेंशियल एड दी। दोस्तों, इसी तरह वेस्ट यूरोप और ईस्ट यूरोप भी दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गया। वेस्ट यूरोप यूएसए का एलाई बन गया और ईस्ट यूरोप यूएसएसआर का एलाई बन गया। NATO, North Atlantic Treaty Organization. दोस्तों, जो हमने अलायंस सिस्टम पढ़ा वो कुछ ऐसा ही है। दोस्तों, नाटो एक ट्वेल्व कंट्रीज़ का ग्रुप है जिसके अंदर ट्वेल्व कंट्रीज़ ने ये ट्रीटी साइन की हुई है कि अगर इन ट्वेल्व कंट्रीज़ में से किसी भी एक कंट्री पे अगर कोई भी हमला करता है तो ऐसा माना जाएगा कि इन बारह की बारह कंट्रीज़ पे हमला हुआ है और ये बारह की बारह कंट्रीज़ फिर रिटेलिएट करेंगी। दोस्तों, नाटो 1949 में एग्जिस्टेंस में आया और इसका जो मेन इसे लाया वो यूएसए ही था। और दोस्तों, इसके बारह मेंबर्स जो हैं वो हैं USA, UK, Belgium, Canada, Denmark, Italy, Netherlands, Portugal, Norway, Iceland और फ्रांस। दोस्तों, इसी तरह यूएसए अपनी <clears throat> पावर बढ़ाने के लिए और भी इसने ट्रीटी की, जैसे सीटो और सेंटो, सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन और South East Asian Treaty Organization. दोस्तों, जब यूएसएसआर को ये पता लगा तो वही कंपटीशन वाली बात आ गई और वो भी लाए एक वॉर्सो पैक्ट नाम का अलायंस। इसमें इन्होंने अपने अलायंस से भी कुछ समझौते किए और इन्होंने भी एक अलायंस सिस्टम बनाया वॉर्सो पैक्ट, और ये इन्होंने बनाया 1955 में। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपकी स्क्रीन पे है, why super power need allies. दोस्तों, ये काफ़ी बार एग्जाम में आता है और इसके आंसर है, पहला है विटल रिसोर्सेज। दोस्तों, जैसे कि कोई सुपर पावर है उसके एलाई हैं गल्फ़ कंट्रीज़, मतलब इराक, ईरान, जहाँ पे बहुत सारा ऑयल होता है। दोस्तों, डेफिनेटली उस सुपर पावर को इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी, उसको इसके काफ़ी विटल रिसोर्सेज यूज़ करने को मिलेंगे।
सेकंड है to launch their weapons and troops. दोस्तों जैसे कि आपने देखा यूएसए और यूएसएसआर में काफ़ी काफ़ी दूर हैं, तो यूएसएसआर ने अपने वेपन्स क्यूबा में रख दिए ताकि कभी भी अगर यूएसए उस पर अटैक करे तो वो वहाँ से फटाफट अपने वेपन्स लॉन्च कर सके। दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। दूसरा है लोकेशन टू स्पाई। दोस्तों जो सुपर पावर्स हैं वो उन्हें एक दूसरे पे जासूसी करनी पड़ती है ताकि पता लग सके कि ये जो दुश्मन है वो क्या करने वाला है। इसीलिए छोटी छोटी कंट्रीज़ से कुछ जासूस उन बड़ी बड़ी कंट्रीज़ में भेजते थे। इकोनॉमिक सपोर्ट। दोस्तों जब बहुत सारी छोटी कंट्रीज़ एक बड़ी कंट्री को सपोर्ट करेंगी तो उसको मिलिट्री या वॉर के दौरान बहुत हेल्प मिल सकती है, इससे उसे काफ़ी फ़ायदा होगा। दोस्तों इसीलिए सुपर पावर्स एलाइज बनाते थे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे पढ़ लीजिएगा, ये एग्जाम्स में कई बार आता भी है। एरेनाज ऑफ कोल्ड वॉर। दोस्तों एरेनाज ऑफ कोल्ड वॉर का मतलब है कि वर्ल्ड में कौन कौन से कोने में ये कोल्ड वॉर चल रही थी। दोस्तों कोल्ड वॉर जैसे कि हमने पढ़ा कि कहीं कहीं पे यहाँ पे वेपन्स भी यूज़ हुए, पर ये उतने मास लेवल पे नहीं हुए, ये बहुत ही छोटे लेवल पे यूज़ हुए और फिर बंद भी हो गए। जैसे कोरिया में 1950 से 1953 के बीच में, बर्लिन 1950 से 62, कॉन्गो 1960s में और अफ़गानिस्तान में। दोस्तों यहाँ पे वेपन्स यूज़ हुए, यहाँ पे ब्लड शेड भी हुआ, पर वो उस लेवल पे नहीं हुआ कि थर्ड वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाए, ये बहुत ही छोटे लेवल पे हुआ और उसी छोटा लेवल पे इसे ख़त्म कर दिया गया। इस चैप्टर के बचे हुए टॉपिक्स हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Hope you like this video. Thank you.